नमस्कार दोस्तों, आज एक नए वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। आज का जो वीडियो है विटामिन ई कैप्सूल के ऊपर है, जिसमें EVION कैप्सूल का आप मोनो देख रहे हैं और ये लिखा है नोरिश यूर सेल्स, यानी आपकी जो सेल है और उसके लिए पोषण का काम करता है EVION। होता क्या है कि जब एंटीऑक्सीडेंट की प्रक्रिया होती है, जो ऑक्सीजन ब्लड में सर्कुलेट होता है और सेल्स तक पहुँचता है, तो उस क्रिया में फ्री रेडिकल्स जो होते हैं वो मुक्त होते हैं, जो कि हमारे शरीर के लिए नुकसानदायक होते हैं। तो ऐसी स्थिति में उन फ्री रेडिकल्स को ख़त्म करता है विटामिन ई कैप्सूल। देखिए, आज विटामिन ए कैप्सूल के कितने महत्वपूर्ण लाभ है वो हम समझने की कोशिश करेंगे। जो आपका फंक्शन है जिसमें आपको सर्दी खांसी की स्थिति होती है, फेफड़े कमज़ोर होते हैं, तो यदि विटामिन ई का सेवन करते हैं तो ये मान के चलिए कि वो जो समस्या है वो ख़त्म हो जाएगी और आपके फेफड़े जो है वो मजबूत हो जाते हैं। उसके बाद ये मॉइस्चराइजर क्रीम जो होती है उसके अंदर वैसे तो विटामिन ई होता है, लेकिन आप यदि अपनी त्वचा पर लगा ही रहे हैं तो उस क्रीम के साथ इस कैप्सूल का कुछ ऑयल निकाल कर आप उसमें मिक्स करके यदि आप लगाएंगे तो काफ़ी फ़ायदा होता है। देखिए, ऐसे ही हेयर यानी बालों में लगाने का होता है। यदि आप कोई ऑयल लगा रहे हैं बालों में तो इस कैप्सूल को उस ऑयल के साथ पहले मिक्स कर दीजिए और फिर यदि सेवन करते हैं तो आपको बालों में फ़ायदा होता है। ऐसे ही नाखूनों के आसपास, नाखूनों में भी यदि कोई ऑयल लगा रहे हैं तो इस कैप्सूल को आप यूज करते हैं तो उसमें फ़ायदा होता है। अव्वल तो विटामिन ई कैप्सूल मुंह से लेने का होता है और खाने पीने में ये मान के चलिए कि जो तेलीय प्रोडक्ट होते हैं, जैसे कोई सा भी ऑयल रहता है, उसमें विटामिन ई पर्याप्त मात्रा में होता है और हमारे लिए एक तरह से सफिशिएंट होता है। जैसे आप यदि पालक खाते हैं, गोभी लेते हैं, तो उसमें विटामिन ई जो है वो पर्याप्त मात्रा में होता है। और उसके बाद यदि आप यदि आम खाते हैं, बादाम खाते हैं, मूंगफली खाते हैं, तो भी विटामिन ई जो है उसमें पर्याप्त मात्रा में होता है। पर ऊपर से यदि लेने की बात आती है तो EVION कैप्सूल के 400 सौ एम जी का सेवन आपको 3 महीने से ज़्यादा नहीं करना चाहिए, नहीं तो आ, विटामिन ई जो है फैट सॉल्यूबल विटामिन है, तो आपके शरीर में ये जम जाएगा तो फ़ायदे करने के अलावा आपको नुकसान करना शुरू कर देगा। तो इसलिए किसी भी चीज़ का सेवन एक लिमिट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अच्छा, फैटी लीवर यानी लीवर पर यदि फैट जमा हो गया हो, एल्कोहलिक कंडीशंस में नहीं, यदि आप शराब पीते हैं और उसमें लीवर पर फैट्स जमा हो गया हो तो उतना असरकारक ये नहीं होता है। लेकिन हम लोग शराब का सेवन नहीं करते हैं और फिर लीवर पर फैट्स जमा हो गया हो, उस कंडीशन में विटामिन ई का जो कैप्सूल होता है वो फ़ायदेमंद होता है। अच्छा, सेल डैमेज का तो आपको बता ही दिया कि जब सेल हमारी नष्ट होती है उसमें भी ये फ़ायदा करता है। बोन यानी हमारी जो हड्डियाँ रहती है वो मजबूत करने में विटामिन ई का जो है वो काफ़ी रोल होता है। उसके बाद यदि त्वचा पर झुर्रियाँ वगैरह पड़ जाए और तो उस स्थिति में स्ट्रेच मार्क वगैरह हो जाए तो उस स्थिति में भी आप ऑयल के साथ इस कैप्सूल का आ, मतलब मिक्स करके आप संबंधित जगह पर लगा सकते हैं। सोने के एक दो घंटे पहले आप इसका उपयोग करेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। तो इस तरह से सनबर्न की जो स्थिति होती है, सूरज की रोशनी में जब हमारी त्वचा झुलसने की जो समस्या होती है उसमें भी लाभ होता है जब विटामिन ई क्रीम का इस्तेमाल आप इस कैप्सूल के साथ ऐड करके करते हैं। तो वैसे तो इसको डायरेक्ट अप्लाई करने का नहीं होता है क्योंकि त्वचा यदि संवेदी होती है तो उसमें नुकसान हो सकता है, एलर्जी हो सकती है। तो ये थोड़ा टेस्ट करने के लिए आप जो इसका जो कैप्सूल है, आप देखिए इस कैप्सूल को हम बता देते हैं आपको। इस तरह से ये कैप्सूल दिखता है विटामिन ई का EVION कैप्सूल जिसको हम बारे में बता रहे हैं। तो ये इस तरह से होता है, लगभग चार रुपए की एक गोली होती है, फोर हंड्रेड एम जी का जो EVION कैप्सूल आप देख रहे हैं। तो इस कैप्सूल का आप सेवन जब करते हैं तो पहले थोड़ा सा कान के नीचे इसको हल्का सा लगा लीजिए। यदि रिजल्ट एलर्जी का ना आए तो आप इसका इस्तेमाल डॉक्टर की पसंद के बाद ही करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। अच्छा, होठ वगैरह फटने लगे और त्वचा रूखापन जैसा हो जाए तो भी विटामिन ई जो है वो मददगार होता है। तो कई फ़ायदों से युक्त है विटामिन ई। इसका सेवन बड़ा ही लाभकारी होता है, फ़ायदेमंद होता है। घाव यदि हो गया हो तो घाव भरने में भी काफ़ी उपयोगी होता है। बहुत सारे चमत्कारिक गुण हैं, पर जितना हो सके आप ये अपने खाने पीने में विटामिन ई का यदि सेवन करेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा होगा। ऊपर से यदि विटामिन ई आप लेते हैं तो विटामिन ई को ऊपर से जब आप लेते हैं तो डॉक्टर की सलाह महत्वपूर्ण है। जितने दिन डॉक्टर कहे उतने दिन ही आप लीजिए तो आपको ज़्यादा फायदा होगा। तो ये विटामिन ई संबंधी जितना कुछ हो सकता था जानकारी के हिसाब से मैंने बताने का प्रयास किया। उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को हमारे सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।